गुजरात करेगी अपने परफॉम्नेंस से दिल्ली को दंका यहाँ दिल्ली बता देगी गुजरात की भाई हम ही है दबक मैं अमनगा परी आपका स्वागत करता हूँ चलचाए कबड़ी यहाँ मिलेंगे कबड़ी के रंग मेरे और आपके साथ हर ताइम के तरह इस बार ट्रिपल पंगा नहीं है जी हाँ इस बार केवल दो मैच है आज और क्यूंकि यह क्रिस्मस वीग शुरू हो चुका है आप सभी को क्रिस्मस की धेड़ धेड़ सारी शुपकाम ना है wishing you all a Merry Christmas क्रिस्मस के वीग में आज आपको देखने बलेंगे केवल दो मुकाबले लेकिन दिल मच होटा कीज़े यह दो मुकाबले भी महा मुकाबले हैं और बहुत आनल दाने वाला है अगर बात करें हम पहले मुकाबले की तो पहला मुकाबला है गुजरा जायंट्स और दबंग दिल्ली के बीच यह गेम भी खेला जाएगा बेंगलोरू के शेराटन ग्रांड में साड़े साथ बजे और आप इसे लाइव देख सकते हैं स्टार स्पोर्ट्स टीवी निटवर्क पे अगर हम यहां बात करें दबंग दिल्ली और गुजरा जायंट्स से इतिहास की कैसे इनोंने मैचेस खेले हैं क्या है इनका इतिहास तो इसमें से एक टीम जीती है दो बार जब तीन बार जीती है दूसरी टीम और एक बार हुआ है ड्रॉ तो जैसे आप देख सकते हैं काफी काटे की टकर रही है दोनों टीमस के बीच में किसी ने दुसरे को जाता आगे निकलने दिया नहीं है जैसे कोई निकलते है पैर खिच के पीछे लाते हैं और फिर निकलती है दूसरी टीमा तो आज भी आप बिलकुल ये कर सकते हैं कि एक महा मुकाबला ऐक कांटे की टकर देखने मिल सकती है अगर मैं बात करूँ दबंग दिल्ली की तो दबंग दिल्ली के जो खिलाडी है जिस पे आपकी पहनी नजरे होनी चाहिए आज के मैच के लिए पहले तो वो होंगे नभीन कुमार दे रेडर नवीन कुमार जब पर्दस रेडिंग है उनकी जो उनका पिछला मैस था यो मुबाय खिला उसमें नवीन कुमार ने बटर लिए थे 12 रेड़ पॉइंट और 4 बोनस पॉइंट 17 टोटल कमाये थे और एक पॉइंट टैकल में भी तो आप देख सकते हैं नवीन का य जोगिंदर सिंग नर्वाल जबर्दस डिफेंडर है यह चार टैकल पॉइंट से लाए हैं और चार बहुत ही महत्वपून पॉइंट जिसके चलते हैं उन्होंने मात दी शिकस दी यो मुंबा को जो अपना पहला मैच काफी बड़े अंतर से जीत के आ रहे थे तो आप बि अगर अब हम बात करें गुजरात जायंट्स की टीम है यहां पर है राकेश नर्वाल जो आपको मिलेंगे रेडिंग डेपार्टमेंट में उनकी साथ है महेंद्र गनेश राजपूत और डिफेंस में एक बहुती जबर्दस्ट खेलाडी रविंगर पहल अगर मैं पिछले मैश की बात करो जो उनने बेंगॉल वोजर से खिलाफ खेला वहां पर राकेश नर्वाल ने एक खुबसूरत सुपर टेन लगाया जहां उनने छे रेड़ पॉइंट्स लिए पाँच बोनस और एक टाकल पॉइंट भी 12 पॉइंट उनने कुल लिए और एक ओवराल जबर् खिलाडी माना चाता है उसके साथ अगर हम राकेश नर्वाल गया राकेश सुंग्रोया दो राकेशों की जो जो जोड़ी है बहुत कमाल कर रही है दिल्ली के लिए अगर मैं बात को रविंदर पहल की रविंदर पहल ने भी तीन टैकल पॉइंट्स लिए हैं और तीन पॉ गिदीश फॉर्म में बिल्कुल आ सकते हैं गिदीश पे मेरी बहुत नजले रहेंगी बिकॉस मैं आशा कर रहा हूं कि आज हो बहुत ही बड़ी आशे लिए अब इन दोनों टीम को देखते हुए मुझे लग रहा है आज शायद दबंग दिल्ली वाजी मार जाए क्योंकि दबंग दिल्ली के पास है नवीन कुमार का धेर सारा टालेंट और जोगिंदर सिंग का एक्सपीरियंस और मंजीत और संदीप जैसे बहुत ही तगड़े डिफेंस तगड़े और राउंडर्स एक्सपीरियंस की लाड़ी जिनको गेम चलाना आता है तो अगर गुजराज को हराना है दबंग दिल्ली को तो मैनत तो करनी होगी भाई अब बढ़ते हैं आज के ही दूसरे मैच और आखरी मैच के बारे में बात करने के लिए यह मैच के लगा साड़े आठ को जो होगा बेंगलुरू बुल्स और बेंगौल वालियर्स के बीच जैसे आपको मैने बत सकते हैं Star Sports TV Network पर अब अगर मैं बात करूँ इनके इतिहास की कैसे इन दुनों टीमों ने प्रदर्शन किया है एक दूसरे के खिलाफ तो यह देखिए आठ बार जीती है एक टीम जबकि दूसरी टीम भी जीती है आठ ही बार 50% का विनिंग परसेंट है दूनों टीम्स के ल जो जीतेगा वो तोड़ेगा इस ट्रीक को और वो चला जाएगा जीत के मामले में एक कदम आगे अब अगर हम बात करें खिलाडियों की कौन से खिलाडी आज आपको जबर्दस प्रसेशन करते हुए दिख सकते हैं शुरू करते हैं हम बेंगॉल वारियोस से बेंगॉल व वो ही एक उमीद करें कि दोनों जो डिपार्टमेंट है वो एक साथ जब अच्छी तरह काम करें और एक ऐसा माहूल बनाएं कि जीत उनके कबजे में आ जाए अगर मैं कुछ अच्छे खिलाडियों की बात करू तो उनका जो पिछला मैस था कुजरार जायंट्स के खिलाफ मनेंदर सिंग जबर्दस रेडर साथ रेड़ पॉइंट और एक बोनस आठ पॉइंट उन्होंने लिये सुपर्टिक भी लगाई जाते लेकिन जस्ट चुग गए वो दो पॉइंट की अंतर रह गई केवल उसके साथ उनके जो फॉरण खिलाड़ी है इरानियन इसमेल लभ लिवाक्ष उन्होंने तीन रेड़ पॉइंट लिये एक टैकल और टोटल चार पॉइंट तो यह बहुत अच्छा बढ़िया साथ दिया है मनंदर का टैकल पॉइंट भी लिया है मलब डिफेंसेव डुटीज भी उतनी अच्छी निभाई है उनने फिर आते हैं आकाश पि सुकेश हेगडे इनका दिन उतना अच्छा नहीं रहा उतने पॉइंट से नहीं स्कूर कर पाई लेकिन यह उन्हें बिलकुल डिफाइन नहीं करता है इनको केवल एक गीम चाहिए और आपको सुकेश हेगडे शायद महिंदर सिंग से भी उपर दिखे लिष्ट में एक अब हम आते हैं बेंगलूरू बूल्स के तरफ बेंगलूरू बूल्स की अगर हम बात करें तो इनका जो आखरी मैस था तमिल थलाइवास के खिलाफ इसमें पवन कुमार पवन कुमार सहरावद जबर दस रेडर खूबसूरत खिलाडी 9 रेट पॉइंट उन्होंने लिए और ये भी अपने सुपर टेंसे हलके से चूग गए लेकिन आज नहीं चूगेंगे आज अगर पवन कुमार अपने जजबे में अपने फॉर्म में आ गए ना तो आज वो दिखा देंगे सबको कि क्यू वो है एक बड़िया खिलाडी और पेंगॉल वारियर्स के डिफेंस के लिए क्यों वो परिशानियों को सबक बन सकते हैं उसके साथ चंदरन रंजीत ने बहुत ही अच्छा साजेदारी निभाई है उनके साथ अगर आप देखे छे रेट पॉइंट एक बोनस पॉइंट साथ पॉइंट चंदरन रंजीत के भी है तो अगर आप देखे 16 के चलते हुए अच्छा प्रदर्शन दिया है लेकिन बिलकुल यह होग कर रहे हो कि वह अपना प्रदर्शन को एक-एक कदम उपर लेके जाते हुए यह बताएं कि क्यों उन्हें एक बहुत बड़ा तगड़ा तीम माना चाता है इस टॉर्णमेंट मों क्यों एक बहुत ही कंटेंडर है वो इस सीजन के विजयता बनने के लिए तो यह थे हमारे आज के दो मैच बहुत जल्दी हम मिलेंगे आपसे कल ही जब हम प्रिव्यू करेंगे कल के दो मैचों को और आपको यह बताएंगे कौन है वो खिलाडी जिस पर आप बिलकुल दाउन लगा सकते हैं औ और कौन है वो प्लेयर्स जिस पर आपको एक पैनी नजरे रखनी चाहिए कि वो कर सकते हैं कमाल तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए जाते-जाते यह वीडियो को लाइक जिरूर कर दीजिए शेयर कर दीजिए और कमेंट करके हमको यह बताईए कि आपको क्या लगता ह आज इन दोनों टीम मेंसे कौंसी टीम जीतेगी और कौन होगा वो एक खिलाडी जो बनेगा उनके जीत का मूल सूत्र कमेंट करके बिलकुल हमें बताईए तब तक के लिए मैं आप से लेता हूँ विदा आप देख रहे दे लीग 11 पे चरचाय कबड़ी मैं हूँ आपका ह जल्दी मिलूगा आपसे धन्यवाद